मित्रों नमस्कार, आप सभी दर्शकों को कृष्ण जन्माष्टमी पर्व की बहुत सारी शुभकामनाएं। मैं हूं आपका फ्रेंड, आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। भविष्यवाणी में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, सरल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास इच्छा को पूरी कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं कमल नंदलाल के भविष्यवाणी की पंचांग के साथ में। तो दिन है सोमवार का, तारीख है 26 अगस्त 2024, भाद्रपद कृष्ण अष्टमी पर चंद्रमा वृष राशि और कृतिका nakshatra में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा छह, शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ दिशा रहेगी अग्नि, राहु काल रहेगा सुबह सात बजकर तैंतीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर नौ मिनट तक। ज्वालामुखी योग रहेगा, बड़ा अनिष्ट योग माना जाता है, ये रहेगा सुबह पाँच छप्पन से लेकर के शाम को तीन बजकर पचपन मिनट तक। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा शाम को तीन बजकर पचपन मिनट से लेकर के अगले दिन सुबह पाँच बजकर सत्तावन मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा रात को ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से लेकर के रात को बारह बजकर उनसठ मिनट तक। ये विशेष जन्म मुहूर्त है भगवान श्री कृष्ण का और ऐसे में इसी समय में उनका जन्म करवाया जाता है। साथ साथ उसी समय पे शालिग्राम जी का या बाल गोपाल का अभिषेक किया जाता है, अर्चन किया जाता है, उनके निमित्त हवन किया जाता है और पंजीरी का भोग लगाया जाता है। विशेष पर्व क्या है? कृष्ण जन्माष्टमी है। साल के चार सबसे विशिष्ट मुहूर्तों में से एक मुहूर्त है। इस दिन आद्या काली जयंती भी है और अष्टमी रोहिणी पर्व भी है और भाद्रपद की कालाष्टमी भी है। बड़ा अति विशिष्ट दिन है और इसे कृष्ण जयंती माना जाएगा क्योंकि अष्टमी और रोहिणी दोनों एक साथ पड़ रहे हैं। ऐसे में जयंती योग बन रहा है, खास है ये और सा, साथ साथ में सर्वार्थ सिद्धि योग भी है। तो खास है ये जन्माष्टमी का पर्व। ऐसे में हमारा जो विशेष उपाय है वो भी भगवान श्री कृष्ण से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको आर्थिक संकट कैसे दूर करेंगे लाला कृष्ण, तो उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखना पड़ेगा। शुरुआत करते हैं कमल नंदलाल के भविष्यवाणी के राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरिस के साथ में। मेष राशि वालों, करियर में उन्नति के योग हैं, कारोबारी यात्रा से लाभ होगा, भाषा पर काबू रखें, करियर में नए मौके प्राप्त होंगे, दोस्तों से मनमुटाव के योग हैं। उपाय ये करें कि पूजा घर में चावल चढ़ाएं, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। पुराने दोस्तों से मुलाकात होगी, सेहत में सुधार आएगा, मन की बातें कहने का मौका मिलेगा, प्रेमी से विवाद के योग हैं, कीमती वस्तुओं पर खर्चा होगा। उपाय क्या करें कि कर्पूर जलाकर धूप करें, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। तीसरी राशि मिथुन यानी जमुना की बात करेंगे। घर के कार्यों में व्यस्तता रहेगी, कारोबारी स्थिति बेहतर रहेगी, नौकरी में तरक्की के योग हैं, सामाजिक रुतबा बढ़ेगा, कार्यक्षेत्र में मौके मिलेंगे। उपाय ये करें कि सफ़ेद कपड़े में सिक्के बांधकर तिजोरी में रखें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफ़ेद।
चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। लोगों की बातों में आने से बचें, नए व्यवसायिक सौदे होंगे, घरेलू समस्या परेशान करेगी, कार्यक्षेत्र में शत्रुओं पर जीत मिलेगी, दोस्तों के साथ में पार्टी भी करेंगे। उपाय ये करें कि मस्तक पर चंदन से तिलक करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। घरेलू सुख बढ़ेगा, कार्यशैली में बदलाव आएगा, कुमारों को विवाह पक्का होगा, कारोबारी लाभ होगा, शुभ सूचना मिलेगी, पिछले काम से लाभ होगा। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए चावल रखें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। छठी राशि कन्या यानी वर्गों की बात करेंगे। भाषा पर काबू रखें, दोस्तों से मदद मिलेगी, उधार के लेन देन से बचें, कारोबार में धन लाभ के योग हैं, अधूरे काम पूरे होंगे, खर्चों में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि सफेद रंग का रुमाल जेब में रखें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की बात करेंगे। दोस्तों की मदद से कामकाज पूरे होंगे, उत्साह में कमी आएगी, घर की सजावट में समय व्यतीत होगा, समाज में लोकप्रियता बढ़ेगी, प्रेम संबंध मजबूत होंगे। उपाय ये करें कि तुलसी के पौधे पर जल चढ़ाएं, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। कार्यस्थल पर विवाद के योग है, दाम्पत्य सुखी रहेगा, सामाजिक कामों में भाग लेंगे, नए लोगों के संपर्क से लाभ होगा, सोचे हुए कामकाज पूरे होंगे। उपाय ये करें कि किसी गरीब महिला को सफेद कपड़ा दान करें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। नवी राशि धनु यानी सेजिटेरियस की बात करेंगे। कारोबारी लाभ होगा, वाहन सतर्कता से चलाएं, धन लाभ के योग हैं, परिवार के साथ में धर्मस्थल जाएंगे, उलझे हुए मामले सुलझेंगे, सेहत पर पूरा ध्यान दें। उपाय ये करें कि कागज पर इंदु लिखकर जेब में रखें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। मन खुश रहेगा, खास कामों में बाधा आएगी, किसी की आलोचना करने से बचें, घरेलू कामों में समय देंगे, पढ़ाई में अरुचि रहेगी छात्रों को, और भाषा पर थोड़ा सा काबू रखने की आपको सलाह है। उपाय क्या करें कि चांदी की अंगूठी पहने, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। कुंवारों को विवाह प्रस्ताव मिलेगा, समाज में रुतबा बढ़ेगा, फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, छात्रों को कड़ी मेहनत का फल मिलेगा, दाम्पत्य संबंध मधुर रहेंगे। उपाय ये करें कि किसी गरीब कन्या को चावल दान करें, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। सेहत पर पूरा ध्यान दें, मित्रों से विवाद के योग हैं, पुराने संबंधों से लाभ होगा, कार्यक्षेत्र में हैसियत बढ़ेगी, कड़े प्रयासों में सफलता मिलेगी, घूमने फिरने जाएंगे। उपाय ये करें कि उत्तर पश्चिम मुखी होकर इक्कीस बार श्रीम का जप करें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का। वो विशेष उपाय जो आर्थिक संकटों से मुक्ति दिलवाएगा। खास दिन है, सबसे चार प्रभावशाली साल के मुहूर्तों में से एक है कृष्ण जन्माष्टमी है, रोहिणी पर्व है, रोहिणी अष्टमी का विशेष योग है, आद्या काली जयंती है और, और विशेष रूप से भाद्रपद की कालाष्टमी है। ऐसे में खास दिन है श्री कृष्ण के पूजन का। तो क्या करें, आर्थिक संकटों से मुक्ति पाने के लिए भगवान श्री कृष्ण का पूजन करें और जो आपको रात्रि का समय बताया गया है निशिताकालीन मुहूर्त, उस समय पर श्री कृष्ण पर मोर पंख चढ़ाकर घर की दक्षिण दिशा में स्थापित करें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें। मंत्र को ध्यान से सुनिएगा, इसे गोविंद गायत्री कहते हैं। ओम गोविंदाय विद्महे गोपीवल्लभाय धीमहि तन्नः कृष्ण प्रचोदयात्। आश्वस्त करता हूं आपको, आर्थिक संकट निश्चित दूर होंगे। तो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी को कृष्ण जन्माष्टमी की बहुत सारी शुभकामनाएं। भगवान श्री कृष्ण आशा यही करते हैं कि हम सभी के जीवन में सुख समृद्धि का आशीर्वाद दें। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।